Radhe Radhe everyone, mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, होली आने वाली है और अगर आप लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं तो लड्डू गोपाल जी के साथ होली जरूर खेलें। देखिए, एक तो बच्चों को होली खेलना वैसे ही बहुत पसंद होता है, दूसरा लड्डू गोपाल जी भगवान श्री कृष्ण जी का ही बाल स्वरूप है और भगवान श्री कृष्ण जी को तो होली खेलना बहुत अधिक प्रिय था। वृंदावन में, मथुरा में तो एक महीने तक होली खेली जाती है, ब्रज में पूरा फागुन का महीना होली खेली जाती है। अलग अलग दिन अलग अलग तरह से होली खेलते हैं। तो हम अपने लड्डू गोपाल जी के साथ होली कैसे खेल सकते हैं और होली खेलने के लिए हमें क्या-क्या तैयारी करनी होगी, इसके विषय में आज हम बात करेंगे। तो देखिए, हमारे लड्डू गोपाल जी आ गए हैं, आप इनके दर्शन कर लीजिए। देखिए, अगर आप लड्डू गोपाल जी के साथ होली खेलना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको लड्डू गोपाल जी चाहिए होंगे। और अगर आपके आस पड़ोस में भी कोई लड्डू गोपाल जी रखते हैं तो आप उनके लड्डू गोपाल जी को भी बुला लीजिएगा, क्योंकि सभी लड्डू गोपाल एक साथ होली खेलेंगे तो उन्हें और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो हम यहाँ पर लड्डू गोपाल जी को विराजमान कर लिया है। उसके साथ ही देखिए, सबसे पहले हम फूलों की होली खेलते हैं लड्डू गोपाल जी के साथ। तो आप फूल ले लीजिए, जो भी फूल आपको मिल जाए आप वो फूल ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने फूल ले लिए हैं। उसके बाद हम गुलाल की होली खेलेंगे। तो देखिए, मैंने गुलाल ले लिए हैं और ये गुलाल मैंने घर पर ही बनाए हैं। ये गुलाल मैंने कैसे बनाए हैं इसका वीडियो चैनल पर है, आप देख सकते हैं। और अगर आप घर पर गुलाल नहीं बना सकते हैं तो लड्डू गोपाल जी के लिए आप होली खेलने के लिए हर्बल गुलाल का इस्तेमाल करें ताकि उनको कोई नुकसान ना हो। इसके बाद देखिए, हमने यहाँ पर पानी लिया है। तो जब हम गुलाल की होली खेल लेते हैं उसके बाद हम गीली होली खेलते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर जल ले लिया है। तो देखिए, मैंने यहाँ पर सिंपल पानी ले लिया है, साथ में कुछ कलरफुल वाटर भी मैंने ले लिया है, कलर डाल लिए हैं इसमें। और देखिए, इसके बाद जब हम होली खेल लेंगे उसके बाद हमें पोशाक चाहिए होगी। नई पोशाक हमें होली के दिन लड्डू गोपाल जी को पहनानी है। कोशिश करें कि नई पोशाक पहनाएं, अगर नई पोशाक नहीं है तो फिर जो आपके पास अवेलेबल है आप वो पोशाक पहना सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि त्योहार पर, जैसे होली दिवाली बड़े त्योहार होते हैं, तो इन पर आप नई पोशाक पहनाएं। साथ में ही लड्डू गोपाल जी को जो भी आप ज्वेलरी पहनाते हैं, जो भी श्रृंगार का सामान आप यूज करते हैं वो ले लीजिए। इसके साथ ही हमें इत्र जरूर लेना है। लड्डू गोपाल जी को तैयार करने के बाद हमें इत्र लगाना है। अगर आप इत्र की होली खेलना चाहते हैं तो जो आपने शुद्ध जल लिया है इसमें आप इत्र डालकर दो चार बूंदे इत्र डाल लीजिए और उससे आप इत्र की होली खेल सकते हैं। इसी तरह से आप गुलाब जल की भी होली खेल सकते हैं लड्डू गोपाल जी के साथ। होली खेलने के बाद हम पूजा करेंगे। लड्डू गोपाल जी की पूजा के लिए हमें एक दिया चाहिए होगा। तिलक करने के लिए हमें यहाँ पर चंदन चाहिए होगा, तो चंदन का तिलक आप लड्डू गोपाल जी को जरूर लगाएं। इसके बाद देखिए, हम धूप ले लेंगे, तो धूप दीप दिखाते हैं हम लड्डू गोपाल जी को, उसके लिए मैंने धूप ले ली है। फिर हम भोग लगाएंगे। तो देखिए, भोग लगाने के लिए होली के दिन जो भी पकवान आपके घर में बनाए जाएं आप उनका भोग लगाएं लड्डू गोपाल जी को। साथ ही आप फल फ्रूट का भोग भी लगा सकते हैं, क्योंकि गर्मियां आ जाती हैं और फल ठंडे होते हैं, तो फल का भोग भी आप लड्डू गोपाल जी को लगा सकते हैं। इसके साथ ही आप लस्सी, दूध जो भी अवेलेबल हो आपके पास वो आप लड्डू गोपाल जी को भोग स्वरूप समर्पित करें। साथ ही देखिए, मैंने होली के लिए लड्डू गोपाल जी की माला बनाई है। मैं बच्चों के लिए टॉफी, चॉकलेट वगैरह की माला बनाती हूँ। होली पूजन के लिए जब हम जाते हैं, छोटी होली की जब पूजा करते हैं, तब बच्चे गले में पहनकर ये माला जा-, जाते हैं। तो देखिए मैंने अपने लड्डू गोपाल जी के लिए भी छोटी सी माला बनाई है। बाहर की चीज़ें मैं कम इस्तेमाल करती हूँ लड्डू गोपाल जी के भोग के लिए, तो यहाँ पर मैंने किशमिश और काजू वगैरह की माला बनाई है। दो टॉफियाँ मैंने ज़रूर इसमें लगा दी हैं क्योंकि टॉफियों की माला होती है ये आमतौर पर। और आप चाहें तो आप गोला भी लगा सकते हैं बीच में, लेकिन गोला बहुत बड़ा हो जाता है तो इसलिए मैंने टॉफियाँ लगाई हैं। तो ये माला हम बना लेंगे। और इसके साथ ही देखिए मैं छोटी सी पिचकारी लेके आई हूँ लड्डू गोपाल जी के लिए। तो आपको तरह तरह की पिचकारी मिल जाएंगी, ये ऑप्शनल है, आप सीधे पानी से भी खेल सकते हैं या अगर आप पिचकारी लाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बच्चों को पिचकारी बहुत पसंद होती है। तो ये इस तरह की छोटी सी पिचकारी आप लड्डू गोपाल जी के लिए ला सकते हैं। तो ये पिचकारी ले ली है मैंने। साथ ही आप माचिस जरूर ले लें क्योंकि दिया जलाने के लिए आपको माचिस की जरूरत होगी। फ्रेंड्स, ये वो टोटल सामग्री है जो हमें होली खेलने के लिए चाहिए होगी। लड्डू गोपाल जी के साथ आप ये तैयारी कर लें पहले से ही और फिर आप होली खेलें। आंवला एकादशी को रंग भरी एकादशी भी कहा जाता है, तो आंवला एकादशी के दिन से आप लड्डू गोपाल जी के साथ होली खेलना शुरू कर दें। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने देखा कि लड्डू गोपाल जी के साथ होली खेलने के लिए हमें क्या-क्या तैयारियां करनी होंगी। अगर आप फागुन के गीत भी सुनना चाहते हैं तो आप Saroj Jhajjar नाम से चैनल है, उनके चैनल पर जाकर आप फागुन के बहुत अच्छे-अच्छे भजन सुन सकते हैं, बहुत अच्छे-अच्छे गीत सुन सकते हैं। उनके चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। एक बार उनके चैनल पर भी आप विजिट जरूर करें। फ्रेंड्स, अगर आपको होली की तैयारी का एक छोटा सा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें, हो सकता है कि ये उनके लिए यूजफुल हो। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्णा।